Technician ग्रेड वन और ग्रेड तीन का फॉर्म आ चुका है। मेरे भाई बहुत सारे बच्चों को अलग अलग तरह की कंफ्यूजन है। अब यहां पर वो कंफ्यूजन पैदा हो रही है जिसमें Zone सेलेक्ट करना है। बच्चों बहुत सारे बच्चों के मन में है कि मेरा Category यूआर है, ओबीसी है, मैं कौन सा Zone चुनूं। इसके अलावा बहुत सारे बच्चों को यह भी नहीं समझ में आ रहा कि उनकी ट्रेड की कितनी वैकेंसी है। देखो है क्या ना कि आपकी जो आईटीआई होती है वो ट्रेड वाइज होती है और रेलवे जो पोस्ट निकालता है वो पोस्ट उसकी अलग होती है। तो एक दिक्कत ये आती है बच्चों को कि अगर मेरी ट्रेड फिटर है तो मैं फिटर ट्रेड से किन किन पोस्ट के लिए एलिजिबल हूं, है ना। कम से कम पांच से छह पोस्ट ऐसी होती है जिसमें आप लोग एलिजिबल हो रहे हैं, है ना। उसी तरह से अगर आपकी ट्रेड इलेक्ट्रीशियन है तो आप मुझे बताइए हम किस किस पोस्ट के लिए एलिजिबल है, बात समझ रहे हैं ना। तो मैंने ये पूरा का पूरा डेटा एक साथ बना लिया है। तो बच्चों अभी अगले पांच से दस मिनट के वीडियो में मैं जितने भी हमारी वैकेंसी आई है हर एक वैकेंसी को ट्रेड वाइज पोस्ट वाइज हर एक चीज आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं। ये पूरा का पूरा डेटा देखिए, आपके बहुत ज्यादा काम में आने वाला है। ट्रेड आपकी fitter, turner, machinist, diesel mechanic, RAC, जो भी आपकी ट्रेड है, मशीनिस्ट वाले भी ध्यान से सुन लीजिए, वो सब कुछ मैं आपको आंकड़ा यहां बताने वाला हूं, ठीक है। तो Zone वाइज आंकड़ा भी आपको बताया जाएगा, Category वाइज भी बताया जाएगा और बच्चों ट्रेड वाइज बताया जाएगा। सबसे पहले हम लोग यहां आंकड़ा देखेंगे टेक्नीशियन ग्रेड वन, जो कि हमारा कह सकते हो सिग्नल का है, ग्रेड वन का है। आपको मैं क्वालिफिकेशन भी बताऊंगा। बच्चों ग्रेड वन की बात करते हैं तो ग्रेड वन में डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग, और वो भी कौन कौन सा डिप्लोमा, वो ये स्ट्रीम लिखी हुई है कि आपका ये डिप्लोमा होना चाहिए। इसके अलावा अगर आपके पास जो है बीटेक है तो बीटेक अगर इस स्ट्रीम में तो आप ये वाला फॉर्म डाल सकते हो। मेरे भाई ये ग्रेड वन की बात आ गई। अब ग्रेड वन की अगर बात करते हैं तो ग्रेड वन के लिए ये रहा आपका सामने आंकड़ा। आप देखिए टेक्नीशियन ग्रेड वन अलग अलग Zone में टोटल हमारे पास वैकेंसी कितनी है, मुझे इसको थोड़ा सा ऊपर करना होगा। ये देखिए अब आपको दिखाई भी दे रहा होगा। तो आप लोग अगर सामने देखिए तो टेक्नीशियन ग्रेड वन सबसे पहले यूआर हो गया, एससी हो गया, एसटी हो गया, ओबीसी हो गया, ईडब्ल्यूएस हो गया और ये total total number of vacancy एक हजार बानवे तो है। तो किस Zone में ग्रेड वन की कितनी वैकेंसी है, ये रहा वो आंकड़ा, आप जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। अच्छा ये हो गया, और मैं एक को एक्सप्लेन करके बता देता हूं। जैसे यूआर की वैकेंसी ये दी रही है, है ना, इसी तरह से एससी की ये सब है, एसटी की देख लीजिए, ओबीसी की देख लीजिए। इससे क्या होगा, आपको ये अंदाजा लग गया कि अगर मैं यूआर Category में आता हूं और ग्रेड वन में आता हूं तो अड़सठ वैकेंसी मुंबई में है और प्रयागराज में इकसठ है, तो मैं मुंबई और प्रयागराज वाला Zone चुन सकता हूं, हरा कुछ अड़तीस वाले Zone वाले बच्चे भी चुन सकते हैं, बात समझे ना। तो कौन सा Zone चुनना है ये नंबर ऑफ वैकेंसी से आपका डिसाइड हो जाएगा। इसी तरह से अगर आपकी ट्रेड, अब देखो अगला वाले Category technician grade SNT, अरे बच्चों ये एसएनटी है, एसएनटी का मतलब हो गया पीसीएम वालों के लिए, तो ये हमारा पीसीएम के साथ साथ, ये तो पीसीएम अगर इंटर पीसीएम से तो आप याली क्वालिफिकेशन के लिए एलिजिबल हो। इसके अलावा जो है अगर आपका आईटीआई इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक हो गया, इलेक्ट्रीशियन हो गया, वायरमैन हो गया, बात समझे? तो ये तीन आईटीआई और अगर आपके पास पीसीएम है तो मेरे भाई आपके लिए कितनी वैकेंसी है ये देखिए। तो टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड और एसएनटी के लिए ये रहा टोटल। आप जल्दी से फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए किस Zone में कितनी वैकेंसी है, ये आपके काम में बहुत आने वाला है। अरे टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड फिटर, अब ये फिटर के लिए है, मतलब अगर आपका जो ट्रेड है वो क्या है सर, आपका ट्रेड फिटर है। फिटर के लिए केवल एक वैकेंसी नहीं, बहुत वैकेंसी है, मैं बताऊंगा आगे चलते। तो फिटर के लिए ये देखिए टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड फिटर के लिए ये ये रही पोस्ट। अब देखिए यूआर की सबसे ज्यादा पोस्ट कहां पर है, अहमदाबाद में है, एससी पैंतीस है, इसी तरह से एसटी ये देख लीजिए। ओके, तो इससे क्या होगा कि आपको Zone चुनने में सहूलियत रहेगी। अब ये मत सोचो कि फिटर की केवल इतनी ही पोस्ट है, ऐसा मत सोचिए। अभी फिटर बहुत सारी जगह पर अप्लाई करेगा, क्योंकि ये तो आपका एक स्पेशल ट्रेड की पोस्ट हो गई। बहुत सारी ऐसी पोस्ट होती है जहां पर फिटर भी एलिजिबल और होता है, है ना। जैसे कि और आगे आइए, ये देखिए बच्चों, ये हमारा टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड एलिजिबिलिटी, और इसमें देखिए इसमें क्या है, इसमें अगर आपके पास ट्रेड इलेक्ट्रीशियन की है, वायरमैन की है, मैकेनिक की है, ओके, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की है, तो आप लोग के लिए कितनी वैकेंसी है, तो ये रहा आपके लिए total number of vacancy. Okay, अब आप इसको काउंट करते रहिएगा, जोड़ते रहिएगा। इलेक्ट्रीशियन की कहां वहां कितनी वैकेंसी थी एसएनटी में, इलेक्ट्रीशियन की यहां कितनी वैकेंसी है, तो सब जोड़ लीजिएगा, उससे आपको पता चल जाएगा कि आपकी कैटेगरी में कितनी वैकेंसी है। ठीक है, आगे आइए। इसके बाद अगर हम लोग अगली क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो अगली क्वालिफिकेशन है हमारे पास वेल्डर ट्रेड के लिए। तो वेल्डर ट्रेड हो गया, इसके अलावा गैस कटर हो गया, अरे पाइप कटर हो गया, ऐसे बहुत सारे कह सकते हो वेल्डिंग के नाम लिखे हुए, तो इनके लिए टोटल कितनी वैकेंसी है लीजिए। तो वेल्डर ट्रेड के लिए आप जनरल में देखिए, मैं थोड़ा इसको ऊपर कर देता हूं ना फटाफट, ये देखिए, है ना। तो आप टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी देखिए, तो यहाँ बिलासपुर में सबसे ज्यादा, इसी तरह से जनरल का हो गया, S C, S T, OBC, EWS, आप समझ में आ रहा है ना। तो ये सारे के सारे स्क्रीनशॉट। अगला, अगला हमारा क्वालिफिकेशन मेरे भाई, अगला क्वालिफिकेशन जो है वो है मैकेनिक डीजल। अब देखो यहाँ फिटर आया, तो फिटर की जितनी मैंने पहले पोस्ट बताई थी वो तो थी थी, ये भी है, अरे इसमें भी तो फिटर मैकेनिक, उसके अलावा डीजल मैकेनिक, अरे मैकेनिक हैवी व्हीकल्स, इसी के अलावा मैकेनिक ऑटोमोबाइल, वेल्डर, पेंटर, अगर आपकी इनमें से कोई ट्रेड है तो आपके लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी ये रही। बच्चों ये मैकेनिक डीजल की है, इसमें फिटर वाले भी एलिजिबल है। अगर आप टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी देखिए तो इसमें तीन सौ अंठानवे है। कैटेगरी वाइज मैंने पूरा पूरा डेटा दे रखा है, Zone वाइज भी है। अगली आइए बच्चों, ये हमारी अगली जो क्वालिफिकेशन है वो है trade of electrician, mechanic, auto. अगर इनमें से कोई भी आपकी ट्रेड है जो आपके सामने लिखी हुई है, तो अगर आपकी इनमें से कोई ट्रेड है तो ये रहा टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड डीजल, वो था मैकेनिकल, ये था इलेक्ट्रिकल वाला, बात समझे। तो इसकी टोटल और नंबर ऑफ वैकेंसी दो सौ सैंतीस है। आपके सामने ये रहा आंकड़ा, स्क्रीनशॉट जरूर लेते रहिएगा है। चलो आगे आइए।
ये लीजिए बच्चों, अगला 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 आपके पास अगर आईटीआई का सर्टिफिकेट है फिटर से, कारपेंटर से, वेल्डर, प्लम्बर, पाइप फिटर से, तो भी आपके लिए वैकेंसी है। अब देखो फिटर तीन से चार जगह पर आ चुका है, आप देख पा रहे हैं ना, फिटर तीन से चार जगह पर आ चुका है। तो मेरे भाई यहां देखिए technician grade third carriage and wagon, technician grade third carriage wagon यानी ये पोस्ट का नाम है, ये किसका नाम है, ये पोस्ट का नाम है, और इस पोस्ट में आपकी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी आठ सौ अड़सठ है। कहां कहां कितनी है ये आप देख लीजिए, हैं। इसके अलावा आ जाइए बच्चों, अगली हमारे पास कह सकते हो जो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। अगर आपके पास forger, heat transfer, foundry, pattern maker, module, है ना, मोल्डर और इसी तरह से आप रिफैक्ट्री वगैरह है, तो आपके लिए ये रही टोटल पोस्ट। ये टोटल पोस्ट है technician grade third black smithy के लिए, ये पोस्ट का नाम है। और इससे पहले मैं क्वालिफिकेशन दिखा रहा हूं, है ना, तो आप लोग इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए कहां पर कितनी वैकेंसी है। फिर अगली वाली ये क्वालिफिकेशन है सर, अगली क्वालिफिकेशन अगर आपके पास फिटर है, फिटर स्ट्रक्चर है, वेल्डर है, फिटर, फिटर स्ट्रक्चर, वेल्डर, तो आपके लिए ये पोस्ट यानी टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड और ब्रिज, इसमें भी पोस्ट है, है ना। तो मेरे भाई इसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी है, 78 है। General S C S T O B C W S T कितनी है, काउंट कर लीजिए। आ जाइए, ये लीजिए अगला क्वालिफिकेशन। अगर अगला qualification electrician, wireman, electronic mechanic, mechanic power electronic इस तरह से है, तो आपके लिए एक पोस्ट और भी है बच्चा, वो है technician grade third electrical TRS, सबसे ज्यादा वैकेंसी टीआरएस की, ये देखिए 1124। अच्छा टीआरएस में मैं फिर से देख लूं, electronic mechanic, mechanic power electronic, है ना, mechanic equipment, carpenter, electrician, very good, बहुत भयंकर वैकेंसी है इसकी, है ना। तो आप इन सारी वैकेंसी के लिए पोस्ट कर पाओगे। अब है क्या ना, बहुत सारे बच्चों के मन में आ रहा होगा कि मैंने सर फिटर का फॉर्म भरा, अब फिटर के लिए आपने पांच तरह की पोस्ट दिखाई, तो मेरे भाई जब आप फॉर्म भरते जाओगे ना आगे, तो वो जो पांच तरह की पोस्ट है ना, उसका ऐसे प्रेफरेंस आ जाएगा। आपको पहला नंबर किस पोस्ट को देना है, तो जिसमें ज्यादा पोस्ट हो उसको पहला नंबर प्रेफरेंस दे देना, जिसमें कम हो उसको दूसरा। तो फिटर में अगर पांच पोस्ट है तो पांचों पोस्ट का फॉर्म भरते समय आगे आपसे प्रेफरेंस भी मांगेगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलो आगे ये लो, अगला क्या सर, अगला जो हमारे पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, अगर आरएसी का सर्टिफिकेट है, इलेक्ट्रीशियन का, अब देखो इलेक्ट्रीशियन का भी आ गया, तो इलेक्ट्रीशियन की टोटल यहाँ एक सौ संतानवे, तो इलेक्ट्रीशियन वाले जो है इसमें भी डाल सकते हैं, अब मेरी बात समझो, और इलेक्ट्रीशियन वाले जो है इससे पहले मैंने आपको जो बताया इलेक्ट्रिकल, इसमें भी डाल सकते हैं। तो जब आप इलेक्ट्रीशियन ट्रेड भरोगे ना तो ये दोनों वहां रहेंगे, बस आपको पोस्ट प्रेफरेंस देना है, है ना। तो चले, तो ये हमारा आरईसी के लिए हो गया। तो आरईसी के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी एक सौ संतानवे है। किस जोन में कितनी वैकेंसी है, general S C S T OBC EWS कितनी है देख लीजिए, ठीक है। चलो आगे, फिर इसके बाद अगला है matriculation of electrician electronic mechanic, फिर से इलेक्ट्रीशियन एरिया, यानी अगर आपके पास आईटीआई की ये ट्रेड है, आईटीआई की ट्रेड, तो आपको रेलवे ने कौन सी पोस्ट दी है भरने के लिए, तो आपको पोस्ट दी जा रही है technician grade third track machine. Track machine की भी बहुत है, तो ट्रैक मशीन में टोटल 540 पोस्ट है। यूआर की देख लीजिए कितनी है, एससी एसटी ओबीसी की देख लीजिए, है ना। चलो आ जाइए बच्चों, इसके बाद मैट्रिकुलेशन। मेरे भाई ये जो मैट्रिकुलेशन होना चाहिए ये हमारा फिटर, वेल्डर, पेंटर, ये आईटीआई की ट्रेड है, ये सब में अगर है तो आपके लिए टोटल कौन सी पोस्ट है, तो आपके लिए एक और पोस्ट है टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड ईएमयू। इसमें कह सकते हो कि टोटल चार Zone में ही भर्ती है, किस Zone में कितनी भर्ती है ये भी आप नोट डाउन कर लेना। अरे नोट डाउन नहीं करना, मैं इसका स्क्रीनशॉट पूरा भेज दूंगा। अगली पोस्ट है मैट्रिकुलेशन। अब ये टर्नर की, आपको पता है कि टर्नर की केवल तीन पोस्ट है, है। तो टर्नर की केवल तीन पोस्ट है। कहाँ है टर्नर की तीन पोस्ट? बहुत मतलब ये समझो कि टर्नर की इतनी कम पोस्ट आना ये बहुत वैसी बात है, ज्यादा आनी चाहिए थी, है ना। तो टर्नर की केवल तीन पोस्ट है, सिर्फ कोलकाता में देख लीजिए। अरे अगला जो आपका है आईटीआई की trade fitter, welder, machinist, machinist grinder, मतलब मशीनिस्ट वालों के लिए, तो मशीनिस्ट वालों के लिए 80 Zone पे पोस्ट है, वो है मालदा, और मालदा में देखिए हमारी कितनी है, टोटल 30 पोस्ट है। अरे फिर इसके बाद matriculation of ITI trade machinist, machinist grinder फिर से है ये मशीनिस्ट, मशीनिस्ट ग्राइंडर, टोटल यहां पर चार Zone में पोस्ट है और टोटल नंबर ऑफ पोस्ट इनकी संख्या है सोलह, है ना। तो ध्यान रखना। और ये पोस्ट का नाम है टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड रिवीटर। बच्चों इसके बाद अगला है, अगला है मैट्रिकुलेशन आईटीआई, और इन्होंने लिखा हुआ है material hand handling equipment cum operator, train operator वालों के लिए, ट्रेन ऑपरेटर वालों के लिए, है ना। तो बच्चों इनकी जो टोटल पोस्ट है वो है पांच, देख लीजिए। ट्रेन ऑपरेटर वालों की टोटल पोस्ट हमारी कितनी है बच्चों, पांच है, ठीक है। तो यहां पर मैंने जितनी भी रेलवे ने ये सारी की सारी वैकेंसी निकाली है, चाहे वो ग्रेड वन की हो चाहे ग्रेड थर्ड की हो, मैंने पूरा का पूरा आंकड़ा आपको बताया। बच्चों ये पूरी की पूरी पीडीएफ मैं आप लोगों को एक टेलीग्राम चैनल में डाल दूंगा, तो आप सब लोग उस टेलीग्राम चैनल को जाके ज्वाइन कर लीजिए, माई पाठशाला पीडीएफ। तो माई पाठशाला पीडीएफ ये टेलीग्राम चैनल को जैसे ही आप टेलीग्राम पे डालेंगे तो मैं उस टेलीग्राम चैनल पे ये सारी की सारी फोटो स्क्रीनशॉट डाल दूंगा, जिससे कि आपको Zone भरने में आसानी रहेगी। इसके अलावा मैं आपको बता दूं बच्चों, आप लोग अगर टेक्नीशियन ग्रेड वन हो गया, ग्रेड थर्ड हो गया, इनके बैच माई पाठशाला एप्लीकेशन पे स्टार्ट हो रहे हैं, बहुत ही कम दाम पर एकदम क्वालिटी education के साथ माई पाठशाला एप्लीकेशन पे स्टार्ट हो रहे हैं। तो जिन्होंने अभी तक इस एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया, प्ले स्टोर पे जाके डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के साथ किसी भी इंक्वायरी के लिए आप इस नंबर पे फोन कर सकते हैं। आप ये आंकड़ा इस, इस टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। उसके बाद नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताएं ये वीडियो आपको कैसा लगा, और भी अगर कोई Data आपको चाहिए, कोई और जानकारी चाहिए, कोई और कंफ्यूजन है तो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, मैं आपका वो भी रिप्लाई कर दूंगा। Thank you very much.